हेलो फ्रेंड्स, मैं मनदीप स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने चैनल पर। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में नेट ब्लाउज़ का डिज़ाइन मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो बहुत ही सुंदर यहाँ पर ये डिज़ाइन बनेगा कम समय में और फिनिशिंग के साथ आप इसे बना सकते हैं। तो इसमें मैंने ज़्यादा मेज़रमेंट नहीं बताया है, मैं वन टक्स के साथ ही इसमें बना रही हूँ। अगर आप बिगनर से तो भी इस वीडियो को देख के आप इस ब्लाउज़ को अपने लिए तैयार कर सकते हैं। आपको इसमें मेज़रमेंट लेना है बोट नेक का। बोट नेक का चार्ट अगर आपको नहीं पता है तो मैंने चैनल पर अपलोड किया हुआ है बोट नेक का मेज़रमेंट, आप उसमें से देख सकते हैं। एक मीटर लिया है मैंने नेट का कपड़ा और 80 सेंटीमीटर लिया है मैंने अस्तर का कपड़ा इस पैटर्न को बनाने के लिए। तो देखिए यहाँ पर हमें टोटल लंबाई रखनी है साढ़े चौदह इंच, साढ़े तेरह लेंथ में तैयार रख रही हूँ। आप अपनी पसंद से लंबाई लीजिएगा, जितना भी लेंथ आपको तैयार रखना है उसमें एक इंच मार्जिन का प्लस करके। अगर आप इसे स्लीवलेस पे भी बनाते हैं तो सेम मेजरमेंट रहेगा, मेजरमेंट आपको चेंज नहीं करना है। छोटी बड़ी कैसी भी स्लीव्स आप इसमें बनाकर लगा सकते हैं। तो मैं लगा रही हूँ इसमें एल्बो तक स्लीव्स बना रही हूँ, आप अपनी पसंद से स्लीव्स लगा सकते हैं। शोल्डर शोल्डर और आर्म होल लिया है मैंने इसमें सात इंच, बोट नेक के अकॉर्डिंग सेवन इंच पे शोल्डर और आर्म होल के लिए मार्किंग किया है। चेस्ट का चौथा भाग लिया है मैंने यहाँ पर, चेस्ट का चौथा भाग लिया है मैंने नौ इंच और डेढ़ इंच एक्स्ट्रा रखा है मार्जिन के लिए। सबसे पहले मैं फ्रंट पार्ट का कटिंग कर रही हूँ। कमर तीस इंच है, उसका चौथा भाग लिया है साढ़े सात इंच और डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लिया है मार्जिन का। और मैंने यहाँ पर डेढ़ इंच एक्स्ट्रा और लिया है जो कमर में हम प्लेट्स लगाएंगे उसके लिए। तो देखिए यहाँ पर मैंने एक इंच बढ़ाया था और एक इंच मैं यहाँ पर और बढ़ा रही हूँ। तो कम से कम आप यहाँ पर दो इंच एक्स्ट्रा ले लीजिएगा प्लेट्स के लिए। लेंथ मैंने एज it is ही रखी है फ्रंट और बैक की, सिर्फ आपको साइड से दो इंच बढ़ा लेना है प्लेट्स के लिए। कमर में आधा इंच शोल्डर को डाउन रखा है। तो मैंने यहाँ पर देखिए फ्रंट पार्ट का कटिंग कर लिया है। अब हमें बैक पार्ट का कटिंग करना है। सबसे पहले देखिए यहाँ पर हम आर्म होल को भी छांट लेंगे। बोट नेक में हमें गहराई थोड़ी ज़्यादा देनी होती है, पौना एक इंच की मैं गहराई यहाँ पर दे रही हूँ। अंदर की तरफ पौना एक इंच पे मार्क किया है और फिर इस तरीके से शेप देने के बाद हमने इसे कट कर लेना है। तो फ्रंट पार्ट का कटिंग हो गया है। अब मैं बैक का कटिंग कर रही हूँ। बैक पार्ट का कटिंग करने के लिए अस्तर के कपड़े को हम इस तरीके से यहाँ पर रख लेंगे। मैं इसे बैक ओपन पर बना रही हूँ, आप चाहें तो साइड ओपन भी बना सकते हैं इसे। अब अस्तर के कपड़े को इस तरीके से रखेंगे और आधा इंच मैंने एक्स्ट्रा लिया है हाई हुक की पट्टी के लिए। टोटल लंबाई मार्क कर लेंगे साढ़े चौदह इंच। अब जो भी मेजरमेंट लेंगे आधा इंच हाई हुक की पट्टी का छोड़ते हुए लेना है आपको। शोल्डर और आर्म होल रखे हैं मैंने सात इंच।
जैसे हमने फ्रंट के लिए मार्किंग किया था, उसी तरीके से बैक के लिए भी करेंगे। यहाँ पर देखिए नौ इंच लिया है चेस्ट का चौथा भाग और डेढ़ इंच एक्स्ट्रा बढ़ाया है मार्जिन के लिए। नीचे कमर का मेज़रमेंट लेना है, कमर तीस इंच उसका चौथा भाग लिया है साढ़े सात इंच। डेढ़ इंच एक्स्ट्रा मार्जिन और एक इंच एक्स्ट्रा और लिया है कमर की प्लेट्स के लिए। आर्म होल का गोलाई वन इंच पर देंगे, आधा इंच रखेंगे शोल्डर को डाउन और बैक पार्ट की इस तरीके से कटिंग कर लेंगे। तो बहुत ही आसान तरीके से मैं आपको इसका स्टिचिंग भी बताऊंगी, वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। बहुत ही सुंदर ब्लाउज़ यहाँ पे बनके तैयार होगा, तो आप भी अपने लिए नेट का ब्लाउज़ इजी तरीके से कम स्टिचिंग करके कम समय में आप तैयार कर सकते हैं। गले का लंबाई और चौड़ाई यहाँ पर मार्क करेंगे। तो बैक पार्ट के लिए मैंने गले की चौड़ाई रखी है चार इंच, इतना ही आपको फ्रंट के लिए भी लेना है। आप अगर कम करके लेना चाहें तो साढ़े तीन भी ले सकते हैं। नेक की जो विड्थ है वो चार इंच ली है, गले की लंबाई तीन इंच पे मार्क किया है। इसके बाद देखिए नीच नीचे अस्तर पे जो डिज़ाइन बनेगा यहाँ से मैंने साढ़े चार इंच पे मार्किंग किया है। अब आपको इसे गोल शेप दे देना है। तो नेट में इसका डिज़ाइन बहुत ही सुंदर लगता है पहनने पे, और अगर आपको ये डिज़ाइन नहीं पसंद आता है तो आप कोई और डिज़ाइन भी बना सकते हैं। यहाँ पर देखिए चार इंच गले की चौड़ाई मैंने यहाँ पर भी मार्क किया है, गले की लंबाई तीन इंच यहाँ पर भी रखी है। तो बैक और फ्रंट पार्ट में मैंने गले की लंबाई चौड़ाई सेम रखी है। आप अगर लेंथ बढ़ाकर रखना चाहें फ्रंट पार्ट के लिए तो बढ़ा सकते हैं। अब अंदर की तरफ जो डिज़ाइन बनेगा, आप गले की जो लेंथ है नीचे की तरफ वो मार्क कर सकते हैं छः इंच पे, साढ़े छः इंच सात इंच तक आप ले सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने ये वाला शेप दे दिया है। फ्रंट और बैक पार्ट के शेप हमारे पूरे हो गए हैं यहाँ पर। अब मैं इसके बाद आपको स्लीव्स का कटिंग बताऊंगी, अभी इन्हें कटिंग नहीं करना है। इसके बाद देखिए मैं इसे नेट के फैब्रिक पर रखकर कट कर रही हूँ। इस तरीके से यहाँ पर नेट के कपड़े पर इसे रख लेंगे और एज it is cut कर लेंगे। कहीं से भी बड़ा छोटा कट नहीं करना है, बराबर से कटिंग कर लेंगे। बैक पार्ट को भी मैंने इस तरीके से यहाँ पर कट कर दिया है। बैक और फ्रंट पार्ट कट होने के बाद अब मैं यहाँ पर स्लीव्स का कटिंग करूँगी। मैं इस ब्लाउज़ को बिना पैड के बना रही हूँ, विदाउट पैडेड ब्लाउज़ बना रही हूँ। अगर आपको पैडेड ब्लाउज़ बनाना है अपने लिए या इस तरीके के ब्लाउज़ में पैड अटैच करना है तो उसका भी वीडियो मैंने चैनल पर अपलोड किया हुआ है। अगर आपने नहीं देखा है तो आप चैनल पर देख सकते हैं। पैडेड ब्लाउज़ वन टक्स में कैसे लगाते हैं, प्रिंसेस कट में कैसे बनाते हैं, दोनों की ही वीडियो अपलोड है चैनल पर, आप देख के आसानी से बना सकते हैं। बचे हुए कपड़े में से मैं स्लीव्स का कटिंग कर रही हूँ, तो पहले मैं इसे अच्छे से फोल्ड करके रखूँगी और ऊपर नीचे से इसे कट करके फिनिशिंग कर लेंगे। तो देखिए नेट के कपड़े को मैंने अच्छे से फोल्ड कर दिया है। अब मैं बैक पार्ट का आर्म होल नाप रही हूँ, तो मेरे मेजरमेंट में आर्म होल आ रहा है साढ़े सात इंच। ये देखिए साढ़े सात इंच पे यहाँ पर आर्म होल इस तरीके से हमें नाप लेना है। आपके मेजरमेंट में जितना आता है उतना आपको यहाँ पर लेना है।
तो यहाँ पर देखिए स्लीव्स को कटिंग करने के लिए मैंने स्लीव्स की लंबाई रखी है, जितनी आ रही थी टोटल मैंने तेरह इंच पे मार्क कर लिया है। और यहाँ पर हमें लेना है आर्म होल, तो जो यहाँ पर हमने साढ़े सात इंच नापा था वो मैंने यहाँ पर मार्क कर दिया है इस तरीके से। साढ़े तीन इंच पे मैंने इसे डाउन रखा है, इस तरीके से मार्क कर लेंगे। और अब हमें स्लीव्स का शेप देना है। नेट पे मार्किंग करने में थोड़ा प्रॉब्लम आता है, अगर आप नहीं कर पाते हैं तो आप पहले इसे पेपर पे कटिंग कर लें, फिर नेट के ऊपर रखकर पैटर्न को कट कर लीजिएगा। नीचे जो भी मेजरमेंट होता है वो लेना है और डेढ़ इंच एक्स्ट्रा बढ़ाना है मार्जिन के लिए। मार्जिन अपने ब्लाउज़ में हमने जितना लिया होता है उतना ही हमें आस्तीन पे भी लेना होता है स्लीव्स की कटिंग के लिए। तो देखिए स्लीव्स का पैटर्न मेरा यहाँ पर कटिंग हो गया है। अगर आपके पास फैब्रिक ज़्यादा होता है तो जैसे कि पहले की वीडियो में मैंने आपको पफ स्लीव्स बताया है, आप वो भी इसमें बना सकते हैं। नेट के साथ भी पफ स्लीव्स अच्छा लगता है। तो देखिए कटिंग मेरे सारे ही पार्ट की हो गई है और स्लीव्स में हमें गहराई भी कट करना होता है, वो मैं स्टिचिंग के समय पर करूँगी क्योंकि अभी हम करेंगे इसमें तो दिखेगा नहीं बराबर। तो जब हम स्टिचिंग करेंगे तो ध्यान रखिएगा फ्रंट पार्ट की स्लीव्स में आपको गहराई कट करनी है आधा इंच की। अब देखिए जहाँ जहाँ हमने मार्किंग किया है वो कट कर लेंगे और इस नेक को आपको साइड में रखना है, फेंकना नहीं है। इससे हम बराबर से रखकर अपने नेट के ब्लाउज़ का कटिंग कर लेंगे। तो ये बैक पार्ट का जो डिज़ाइन था वो मैंने कट कर लिया है, इसे साइड साइड में रख लेंगे बराबर से। और यहाँ पर देखिए ये फ्रंट का नेक है, इसे भी हम साइड में रख लेंगे और फ्रंट का डिज़ाइन भी मैंने कट कर दिया है। अब देखिएगा इसका स्टिचिंग आपको कैसे करना है। अस्तर का जो गला है उसे बनाने के लिए लिया है मैंने अस्तर का एक्स्ट्रा कपड़ा। एक्स्ट्रा कपड़े को देखिए आपको इस तरीके से रख लेना है नीचे की तरफ। अगर आपके पास इतना कपड़ा नहीं बचता है तो आप क्रॉस पट्टी के साथ भी गले को बना सकते हैं। तो जैसे मैं इसका बैक पार्ट का गला बनाऊंगी, आप चाहें तो उस तरीके से भी बना सकते हैं, पर इस तरीके से इसमें फिनिशिंग अच्छी दिखेगी। इसमें मैंने कहीं भी पेपर पेस्टिंग का यूज़ नहीं किया है, बिना पेपर पेस्टिंग के ही इसे बताया है मैंने आपको। यहाँ पर देखिए शेप के अकॉर्डिंग हमने जैसे कि हार्ट शेप बनाया था उसी के हिसाब से सिलाई लगा दी है। इसके बाद हमने इसे पलट करके एक्स्ट्रा कपड़े को कट करके निकाल दिया है और जो साइड में फैब्रिक है इसे फोल्ड कर लेंगे। तो ये पट्टी बन गई हमारी और गला भी अच्छे से फिनिशिंग के साथ तैयार हो गया है। बाद में आपको इस पर तुरपाई कर लेनी है सुई धागे से। अब गले को अंदर की तरफ फोल्ड कर लेंगे और फिनिशिंग की यहाँ पर सिलाई लगाएंगे। तो एक सिलाई हमने इस तरीके से यहाँ पर लगा लेनी है।
फ्रंट का पैटर्न बन के तैयार हो गया है। अब इसके साथ हमने अटैच करना है नेट का फैब्रिक। तो नेट को इस तरीके से रखेंगे, अच्छे से दोनों तरफ से बराबर रखते हुए चारों तरफ से सिलाई लगा देनी है इस पर। ये देखिए बीच में मैंने इस पर पिन अटैच कर दिया है। तो नेट को मैंने बराबर करके ही कट किया है, फिर भी अगर थोड़ा भाग ऊपर नीचे आता है बाहर की तरफ तो वो हमें अस्तर के बराबर से कट कर लेना है। ये देखिए हाथ से फिनिशिंग करते जाएंगे कपड़े को और सिलाई लगाते जाएंगे यहाँ पर। ये देखिए फिनिशिंग के साथ मैंने इसे अटैच कर दिया है। जो भी एक्स्ट्रा फैब्रिक आ रहा है बाहर की तरफ इसे हमने कट करके निकाल देना है। फिटिंग वाला पार्ट भी ज़रूर देखिएगा, उसमें भी मैंने आपको एक्स्ट्रा पार्ट कटिंग करके बताया है कैसे कट करना है। देखिए इसे फोल्ड कर लीजिएगा और इस तरीके से भी हाथ से फिनिशिंग करके चेक करना है कि कहीं से कोई पार्ट बड़ा छोटा तो नहीं हो रहा है। छाटते समय भी थोड़ा मेजरमेंट का ध्यान रखिएगा कि ज़्यादा कटिंग ना हो। और यहाँ पर देखिए गले को मैंने इस तरीके से पिन कर दिया है। इसके साथ में हमने बराबर से इसे कट कर लेना है। परफेक्ट नेक का कटिंग यहाँ पर हो गया है, क्योंकि नेट के कपड़े पर चौक चलता नहीं है, तो आप इस तरीके से परफेक्ट कटिंग यहाँ पर कर सकते हैं। आगे वन टक्स का मार्किंग करेंगे तो लंबाई में मैंने इसे 10 इंच पे मार्क किया है ऊपर की तरफ से, चौड़ाई में रखा है साढ़े तीन इंच। साढ़े तीन इंच पे पहले सेंटर मार्क कर लेंगे। साढ़े तीन इंच विड्थ में लेना है और ऊपर से टक्स पॉइंट दस इंच पर रखा है मैंने इसका। इसके बाद देखिए साढ़े तीन इंच यहाँ से मार्क करेंगे और दोनों तरफ से एक एक इंच आपको मार्क करना है। दो इंच की प्लेट्स बनेगी यहाँ पर, तो दोनों तरफ से वन वन इंच आपको मार्क कर लेना है। प्लेट्स लगाने से पहले आप अस्तर के ऊपर इस तरीके से सिलाई लगा सकते हैं, जिससे कि नेट और अस्तर का कपड़ा साथ में चिपक जाएगा, फिर आपकी प्लेट्स अच्छी बन जाएगी यहाँ पर। तो इस तरीके से आपको वन टक्स बना लेना है दोनों ही तरफ। ये देखिए वन टक्स की मैंने मार्किंग यहाँ पर कर ली है और सिलाई भी लगा दी है। पफ भी इसमें अच्छा आ गया है, आप देख सकते हैं। ये देखिए नीचे से जो भी कपड़ा बड़ा छोटा हो रहा है थोड़ा बहुत आप कट करके इसे बराबर कर सकते हैं। सिलाई करते समय भी हमें ध्यान रखना होता है और छटिंग करनी होती है कपड़े की। ऐसा नहीं है कि हमने जब कटिंग करी तभी हमें कपड़े को परफेक्ट कट करना होता है। सिलाई करते समय भी हमें बार बार कपड़े को नाप करके उसे कटिंग करना होता है। अब इसके जो बाकी गले हैं वो बनाऊंगी मैं क्रॉस पट्टी के साथ। तो मैंने क्रॉस पट्टियाँ यहाँ पर कट कर ली हैं और इसे जोड़ लिया है। तो कपड़ा कम बचा था, छोटी छोटी पट्टियाँ यहाँ पर मैंने उरेब में कट की है और इसे जोड़ लिया है। तो फ्रंट पार्ट मेरा रेडी हो गया, बस इसमें यहाँ पर कमर पट्टी लगाना बाकी है और गला बनाना। तो यहाँ पर देखिए गला में क्रॉस पट्टी के साथ कैसे बना रही हूँ फिनिशिंग के लिए। देखिएगा क्रॉस पट्टी को हमने यहाँ पर इस तरीके से अटैच कर देना है।
गले पर इस तरीके से क्रॉस पट्टी को लगाएंगे और छोटे छोटे कट लगा दीजिएगा थोड़ी थोड़ी दूरी पे, इससे गला जो है वो अच्छे से बैठ जाता है। इसके बाद एक सिलाई इस तरीके से लगाएंगे, फिर पट्टी को फोल्ड करते हुए आधा इंच का गैप रखते हुए सिलाई लगानी है। इसके बाद देखिए क्या कीजिएगा कि जो एक्स्ट्रा पट्टी है यहाँ पर सिलाई के पास तक के वो हमें कट कर लेनी है। एक्स्ट्रा पट्टी को कट करने के बाद देखिएगा ये बहुत ही अच्छी तरीके से अंदर की तरफ फोल्ड हो जाएगी। पट्टी को अंदर की तरफ फोल्ड कर लेंगे, गला अंदर और बाहर दोनों तरफ से फिनिशिंग के साथ दिखेगा। ये देखिए, तो अब मैं लगा रही हूँ नीचे की तरफ कमर पट्टी। पट्टी को इस तरीके से कट करके आप एक तरफ से फोल्ड कर लीजिएगा और ढीला छोड़ते हुए यहाँ पर लगाएंगे। अगर आपकी पट्टी पलट के सीधी तरफ आती है तो यहाँ पर देखिए आप प्लेट्स भी ले सकते हैं थोड़ी थोड़ी दूरी पे, और पट्टी को ढीला छोड़ते हुए ही लगाइएगा और इस तरीके से अंदर की तरफ फोल्ड कर लेंगे। आप कच्ची सिलाई डालकर यहाँ पर हाथ से तुरपाई भी कर सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, इसी के साथ मेरा फ्रंट पार्ट तैयार हो गया है। अब मैं आपको बैक पार्ट का डिज़ाइन बता रही हूँ। कटिंग मैंने आपको बता दिया था कैसे किया था। इसके बाद सबसे पहले हमें अस्तर पे गला बना लेना है। तो जो क्रॉस पट्टी तैयार की हुई है बस उसे ही लगाकर हम नेक बना लेंगे। यहाँ पर मैंने सिंपल कॉटन का अच्छा वाला अस्तर लिया है। अगर आप थोड़ा फैंसी लुक देना चाहते हैं तो कॉटन के साथ साथ आप एक शॉर्टन अस्तर भी लगा सकते हैं, और अगर पतला कपड़ा पहनना चाहते हैं तो सिंपल एक कॉटन अस्तर ही भी आप अच्छे वाला यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने अच्छे वाला कॉटन का अस्तर ही लगाया है, शॉर्टन अस्तर इसमें यूज़ नहीं किया मैंने। तो दोनों तरफ का जो नेक है वो मैंने फिनिशिंग से तैयार कर लिया है। अब इसे भी हम नेट के साथ अटैच कर लेंगे। एक्स्ट्रा जो भी कपड़ा निकलता है वो आप साथ साथ कटिंग करते जाएं। तो नेट को भी हम बीच में से कट कर लेंगे। मैंने यहाँ पर नेट को कटिंग नहीं किया था। सबसे पहले क्या करना है, हमें इसका गला कटिंग कर लेना है। तो जो कपड़ा निकला था उससे मैंने इसका नेक कटिंग कर दिया है और फिर इसे बीच में से भी कटिंग कर दिया है। अब हमने यहाँ पर इसे रख लेना है और अस्तर के साथ इसे जोड़ लेना है। ये वाला नेक बनने के बाद, पहनने के बाद बहुत ही सुंदर लगता है और बनाने में बहुत ही ईजी है। अगर आपको भी नेट का ब्लाउज़ पसंद है तो इस तरीके से आप डिज़ाइन बना सकते हैं। ये देखिए, एक तरफ का पार्ट मैंने तैयार कर लिया है। अब मैं दूसरी तरफ का कर रही हूँ। अच्छे से इसे नेट के कपड़े के साथ हमने जोड़ लेना है। एक्स्ट्रा पार्ट कटिंग कर लेंगे।
ये देखिए, दोनों पार्ट मैंने यहाँ पर जोड़ लिए हैं। अब इसके बाद मैं पट्टियाँ कट कर रही हूँ। यहाँ पर मैं सबसे पहले हाई की पट्टी लगा रही हूँ। हाई की पट्टी की जो चौड़ाई रखी है मैंने वो दो इंच की ली है। पट्टी को रखेंगे नीचे की तरफ और ऊपर की तरफ इसे पलट लेंगे। तो मैंने इसे इस तरफ लगाया है, आप अपनी पसंद से किसी भी तरफ लगा सकते हैं पट्टी को। ये देखिए, इस तरीके से पट्टी को हमने ऊपर की तरफ फोल्ड कर लेना है फिनिशिंग के साथ। गले के बराबर पट्टी को कट कर लेंगे, एक सिलाई और लगा देंगे इसके ऊपर। तो ये लग गई मेरी हाई की पट्टी। अब दूसरी तरफ मैं बना रही हूँ हुक की पट्टी। तो देखिए यहाँ पर हम लगा लेंगे हुक की पट्टी। पट्टी को फोल्ड करने से पहले आप एक बार फिनिशिंग से साइड से कट कर लें और फिर इसके बाद अंदर की तरफ फोल्ड कर लीजिएगा। ये देखिए, तो यहाँ पर हाई और हुक की पट्टी मेरी बन कर के तैयार हो गई है। गला बिल्कुल अच्छे से बन गया है। इसके बाद मैं लगा रही हूँ यहाँ पर कमर में प्लेट्स और नीचे की तरफ लगा रही हूँ कमर पट्टी। तो दोनों तरफ पहले हमने कमर में प्लेट्स अटैच कर देनी है। साढ़े चार इंच की लंबाई में मैंने कमर में प्लेट्स लगाई हैं। बैक पार्ट का जो नेट का गला है वो हमने इस तरीके से बना लेना है, जैसे कि हमने फ्रंट पार्ट का बनाया था। इसमें आपको हाई हुक की पट्टी की तरफ से कपड़ा एक्स्ट्रा लेना है अंदर फोल्ड करने के लिए। तो देखिए इस तरीके से इसे तैयार करेंगे। पट्टी को एक्स्ट्रा रखते हुए हमने अंदर की तरफ फोल्ड करना है। ये देखिए इस तरीके से पट्टी को करेंगे अंदर की तरफ फोल्ड। तो ये बिल्कुल भी बाहर की तरफ नहीं दिखेगी और इसमें फिनिशिंग भी अच्छी आएगी। तो ये पार्ट मेरा रेडी हो गया है। अब नीचे की तरफ लगा रही हूँ मैं कमर पे पट्टी। तो नीचे से आधा इंच का मार्जिन लेते हुए कमर पट्टी को अटैच कीजिएगा। अंदर की तरफ इसे फोल्ड कर लेंगे और इसका दूसरा वाला भाग भी इसी तरीके से हमें तैयार कर लेना है। ये देखिए दोनों पार्ट मेरे बनके तैयार हो गए हैं। इसके बाद मैं स्लीव्स तैयार कर रही हूँ। तो स्लीव्स में हमें इस तरीके से पट्टी को अटैच करना है। पट्टी को डबल फोल्ड करते हुए मैंने यहाँ पर अटैच कर दिया है। एक सिलाई पट्टी को इस तरफ करते हुए लगाएंगे और पट्टी को कर लेंगे अंदर की तरफ फोल्ड। तो देखिए स्लीव्स तैयार हो गई है। दूसरी स्लीव्स भी इसी तरीके से तैयार कर लेंगे। बराबर करके इसे आपको चेक भी कर लेना है, कहीं से कोई पार्ट बड़ा छोटा तो नहीं हो रहा है। तो देखिए सभी पार्ट मेरे यहाँ पर तैयार हो गए हैं। अब मैं कर रही हूँ इसका शोल्डर जॉइंट। नीचे रखेंगे बैक पार्ट को, फ्रंट पार्ट को इसके ऊपर रखते हुए हमने सिलाई लगा देनी है। ऊपर से आधा इंच का मार्जिन लेते हुए गले को बराबर से रखते हुए सिलाई लगा देंगे। अच्छे से पक्का कर देंगे, डबल सिलाई लगाएंगे। अब हमें फ्रंट पार्ट का सेंटर यहाँ पर जो है वहाँ पर रखना है बैक पार्ट को, और आर्म होल्स तरफ से और साइड से एक्स्ट्रा कपड़े को कट करके निकाल देना है। कपड़े के एक्स्ट्रा पार्ट को हम छांट लेंगे और बराबर से कर लेंगे इसे।
ये देखिए, अब मैं यहाँ पर सेंटर से स्लीव्स को जोड़ रही हूँ और फ्रंट पार्ट का गहराई यहाँ पर मैंने कट कर दी है आधा इंच की और इस तरीके से स्लीव्स को सेंटर से ही अटैच करना है। ये देखिए, दोनों तरफ से स्लीव्स हमारी बराबर से आ गई है। अगर थोड़ा बड़ा होता है स्लीव्स का भाग तो वो हम फिटिंग करते समय निकाल देते हैं। आधा इंच का मार्जिन लेते हुए स्लीव्स को जोड़ लिया है। इसका जो मार्जिन वाला भाग है वो मैंने अंदर की तरफ करते हुए सिलाई लगा दी है। ये देखिए, आप भी इसी तरीके से पहले एक्स्ट्रा कपड़ा जो है उसे कट कर लें स्लीव्स के मार्जिन का और फिर इसे अंदर की तरफ फोल्ड कर लें शोल्डर वाली तरफ और सिलाई लगा दें। ये देखिए, इससे अच्छी फिनिशिंग दिखती है स्लीव्स पर। अब मैं दूसरी तरफ का स्लीव्स भी इसी तरीके से अटैच कर रही हूँ। दोनों तरफ की स्लीव्स मैंने जोड़ ली है और इसके बाद देखिए क्या करेंगे, यहाँ पर सिलाई लगा देंगे। कॉर्नर की एक सिलाई लगा देनी है। इसके बाद जितना भी एक्स्ट्रा कपड़ा है इसे कट करके निकाल देना है और दूसरी तरफ का पार्ट भी इसी तरीके से हमने जोड़ लेना है। दोनों तरफ का पार्ट अटैच करने के बाद ब्लाउज़ को उल्टा कर लेंगे मेन फिटिंग लगाने के लिए। तो ये हमने ब्लाउज़ के सीधी तरफ सिलाई लगाया है। अब मैं मेन फिटिंग लगाने के लिए अपने ब्लाउज़ को कर रही हूँ उल्टा और यहाँ पर इसे उल्टा करने के बाद हमने एक सिलाई पहले कॉर्नर की लगा देनी है जिससे कि फैब्रिक अच्छे से बैठ जाए। अब इसके बाद आप चेस्ट और वेस्ट का चौथा भाग कर कीजिएगा। चेस्ट का लिया है नौ इंच, कमर का लिया है साढ़े सात इंच और यहाँ पर देखिए जो मेजरमेंट है वो लेंगे स्लीव्स का। बैक बैक ओपन ब्लाउज़ है, आप अगर आधा इंच चेस्ट पे और वेस्ट पे लूज़ रखना चाहें तो उस तरीके से आप फिटिंग लगा सकते हैं यहाँ पर। दूसरी तरफ का पार्ट भी मैंने इसी तरीके से यहाँ पर फिटिंग कर दिया है और इसी के साथ मेरा ये ब्लाउज़ बन करके तैयार हो गया है। तो फ्रेंड्स, आपको आज का मेरा डिज़ाइन कैसा लगा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।